Hello friends, welcome back to my channel Divya Help Kitchen. आज मैं आपको बहुत ही आसान तरीके से, बहुत ही इजी वे में पार्लर जैसा फेशियल जैसा लुक कैसे लेके आ सकते हैं घर पे वो बताऊंगी। तो आप जो पार्लर में फेशियल करवाते हो उससे भी अच्छा आप घर में ही फेशियल पैक बना के तैयार कर सकते हो, बहुत ही कम टाइम में, बहुत ही कम सामान में और बहुत ही ज़्यादा कम खर्च में। तो आप ये देख सकते हो, सबसे पहले इस तरीके से मैंने fair lovely ले ली है। ये जो ग्लो एंड लवली होती है ना, वो वाला मैंने लिया है इस तरीके से ब्रांड। तो आप कोई भी ब्रांड यूज़ कर सकते हो। इस तरीके से आपको fair lovely ले लेनी है। तो आप अगर चाहो तो और कोई आप क्रीम यूज़ करते हो तो वो भी आप ले सकते हो। तो इस तरीके से आपको ले लेनी है और मैं आपको गारंटी दिलवा रही हूँ, अगर आपने इस तरीके से यूज़ कर लिया ना एक बार तो आपको बहुत ही अच्छे रिजल्ट देखने को मिलेंगे। फर्स्ट टाइम अगर आप इसको लगाओगे तो आपको बहुत ही अच्छे रिजल्ट देखने को मिलेंगे और साथ साथ में अगर आपने इसको रेगुलर ट्राई कर लिया ना, यूज़ कर लिया, तो आप बहुत ही अच्छे तरीके से, बहुत ही आसान तरीके से आपकी स्किन ब्राइटनेस भी करना स्टार्ट हो जाएगी, ब्राइट होना भी स्टार्ट हो जाएगी। तो मैं आपको रिकमेंड करूँगी एक बार ज़रूर आप ट्राई कीजिएगा। तो इस तरीके से सबसे पहले मैंने कटोरी ले ली है। तो अब इसमें इस तरीके से fair lovely डाल देंगे हम। तो अगर आप चाहो तो नॉर्मली आप जो डब्बा होता है वो भी ले सकते हो, जो fair lovely का होता है। इस तरीके से मैंने पाउच लिया है, आप चाहो तो कुछ भी ले सकते हो, बट इस तरीके से मैंने अभी पाउच ही खरीदे थे, तो इस तरीके से पाउच का ही ले लेना है। और इसको मैंने बहुत बार ट्राई किया है, इसके रिजल्ट बहुत ही अच्छे आते हैं। तो अगर आपने इसको रेगुलर ट्राई कर लिया, मैं इसको रेगुलर ट्राई नहीं करती हूँ, अगर आपने रेगुलर ट्राई कर लिया तो मैं आपको बोल रही हूँ आप बहुत ही ज़्यादा अच्छे तरीके से आपकी स्किन ब्राइटनेस करने लगेगी और बहुत ही आसान तरीके से आप फेयर भी होने लगोगे, गोरे भी होने लगोगे। अगर आपकी स्किन थोड़ी डार्क है तब भी आप इसको यूज़ कर सकते हो, आपके लिए ये रेमेडी। तो इस तरीके से सबसे पहले आपको इस तरीके से डाल देना और इस तरीके से आपने यूज़ कर लिया ना तो साथ साथ में आपके जो भी डार्क सर्कल स्पॉट की जो भी प्रॉब्लम है वो भी बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। तो आप इसको यूज़ कर सकते हो बहुत ही ईजी तरीके से, बहुत ही इंस्टेंट वे में। ये हमारी जो आप देख सकते हो फेस पैक है वो ग्लो लाना स्टार्ट करेगी आपके चेहरे पे और बहुत ही अच्छे रिजल्ट देगी ये। तो इसको अच्छे तरीके से थोड़ा सा मिक्स कर लेंगे। और मैं थोड़ी सी स्पीड में बोल रही हूँ क्योंकि इस तरीके से मैं आपको थोड़ी सी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन दे रही हूँ इसके बारे में, आपको किस तरीके से लगाना है, किस तरीके से ट्राई करना है। तो इस तरीके से आप ये देख सकते हैं। अच्छी तरीके से सबसे पहले आपको fair lovely को डालना है, फिर मिक्स कर लेना है। मैं आपको दो तीन बार बताऊंगी आपको किस तरीके से करना है, तो आपको कोई भी कन्फ्यूज़न में होने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि मेरा बोलने का तरीका यही है। तो इसी तरीके से अब इसको डाल देंगे क्योंकि कुछ लोगों को प्रॉब्लम होती है, समझ में नहीं आता, इसीलिए मैं आपको बता देती हूँ। मैं दो तीन बार आपको इसको समझाऊंगी, ट्राई करूँगी ज़रूर समझाने की। तो इसमें आप थोड़ा सा दूध भी डाल देंगे। दूध आपको कच्चा दूध लेना है, तो अब इसमें थोड़ा कच्चा दूध डालेंगे और अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। तो इस तरीके से आपको लेना है कच्चा दूध। आप चाहे तो गाय का ले सकते हो, आप चाहे तो भैंस का ले सकते हो। जो नॉर्मली डेयरी में आता है वो दूध भी आप ले सकते हो, बट आपको रॉ मिल्क का यूज़ करना है। मैं आपको इसलिए बोल रही हूँ क्योंकि क्या होता है कुछ लोगों की स्किन ना बिल्कुल थोड़ी सी ज़्यादा वो होती है, ऑयली होती है। तो अगर आप दूध पका हुआ का यूज़ कर लोगे तो वो क्रीमी हो जाएगा, क्योंकि दूध अगर आप गर्म करते हो तो उसमें मलाई आती है और वो दूध भी क्रीमी हो जाता है, तो वो आपके लिए नुकसान करेगा। ऑयली स्किन में अगर आप इस तरीके से क्रीम लगाओगे, क्रीमी जो मलाई रहती है वो लगाओगे तो ज़्यादा ऑयली हो जाएगी और आपका ग्लो आने के बजाय स्किन बहुत ही ज़्यादा चिपचिपी हो जाएगी। इसीलिए आपको रॉ मिल्क का यूज़ करना है, कच्चे दूध का यूज़ करना है। तो मैंने दो चम्मच के लगभग इसमें कच्चा दूध डाला है। उसके बाद ये देख सकते हो कितने अच्छे तरीके से ये पेस्ट हो चुका है।
तो अब इसमें चाहे आप नींबू डाल सकते हो, मैं हनी डाल रही हूँ, मैं आपको नींबू भी रिकमेंड करूँगी क्योंकि नींबू से भी बहुत ही अच्छे रिजल्ट आते हैं। बट इस तरीके से नींबू के बहुत सारे लोगों की एलर्जी होती है, इन्फेक्शन होता है नींबू से, जिसको नींबू सूट करता है वो ज़रूर नींबू लगाइएगा। बट मैंने पहले वीडियो डाल रखा है नींबू से भी बनाकर, बट इस तरीके से अब मैं हनी का ले रही हूँ यूज़, क्योंकि क्या होता है कुछ लोगों की स्किन बहुत ही ज़्यादा सेंसिटिव होती है, तो उनके लिए ये वीडियो बहुत ही अच्छा है। तो इनको कोई, इसको कोई भी लगा सकता है बैटर को, इस पेस्ट को कोई भी लगा सकता है फेशियल पैक को, बट अगर आपके सेंसिटिव स्किन है तब भी वो लोग भी लगा सकते हैं इसको आराम से। ये कोई भी नुकसान नहीं करेगी आपके स्किन पे और बहुत ही आसान तरीके से, बहुत ही ईजी तरीके से बन के तैयार होती है। आपने खुद देखा है। तो ये बिल्कुल आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है, जितनी भी चीज़ें आपको डालनी है ना उसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है सबसे पहले तो आपको। तो ये बिल्कुल बन के तैयार हो चुका है पेस्ट। तो इस तरीके से ये बन के तैयार हो चुका है। अब मैं आपको इसको अप्लाई करना है बता दूँगी किस तरीके से आपको अप्लाई करना है इसको चेहरे पे। तो इसको इंस्टेंट आप बना सकते हो, बहुत ही कम टाइम लगा है मेरे को, पाँच मिनट से भी कम लगे हैं इसको बनाने में। तो अब इसको मैं फेस पे लगा लूँगी। तो आप देख सकते हो नॉर्मली इस तरीके से आपको फेस पे लगा लेना है। तो इस तरीके से आपको अच्छी तरीके से फेस पे लगा लेना। अभी मैंने कुछ भी फेस पे नहीं लगाया, सबसे पहले मैं अप्लाई करूँगी। जो भी आप मॉइस्चराइज़र लगाते हो या आप क्रीम लगाते हो वो आपको लगा लेना है। तो इस तरीके से नॉर्मली मैं क्रीम लगाती हूँ, आप कोई भी क्रीम का यूज़ कर सकते हो। जो भी आप नॉर्मली लगाते हो ना रेगुलर, वो आप लगा सकते हो। अभी सर्दियाँ भी चल रही है, इसीलिए जो भी कोई ना कोई कोई तो क्रीम आप लगाते होगे, उसी को सबसे पहले आपको अप्लाई कर लेना है। मैं आपको यही प्रमोट नहीं करूँगी कि जो मैंने लगाई है वही आप लगाइए, क्योंकि क्या होता है कुछ लोगों की स्किन पे सूट करती है ये क्रीम, कुछ लोगों की स्किन पे नहीं करती है। तो आप कोई भी ब्रांड की यूज़ कर सकते हो जो भी आपको सूट करती है। बट इस तरीके से सबसे पहले आपको मुँह पे क्रीम ही लगानी है। तो क्रीम लगाएंगे अच्छी तरीके से और इस तरीके से मसाज कर लेंगे। तो अगर आप इस तरीके से मसाज करके भी लगाओगे ना क्रीम से, कोई भी आप जो भी लगाते हो, तो भी आपके चेहरे पे अच्छे तरीके से ग्लो आएगा। तो मैं अब इसको नेक पे भी लगाऊंगी इस पैक को। तो इस तरीके से मैं नेक पे भी लगा रही हूँ क्रीम को। तो अच्छे तरीके से जहाँ पे भी आप लगा रहे हो इस फेस पैक को, आप जहाँ पे भी लगा रहे हो, सबसे पहले आपको वहाँ पे क्रीम लगानी है। तो मैं नेक पे लगा रही हूँ, अगर आप हाथ और पैरों पे भी लगाना चाहते हो तब भी आप यूज़ कर सकते हो। तो बहुत ही अच्छी तरीके से ग्लो करेगी अगर आपकी स्किन, अगर आपने इस तरीके से लगा लिया तो ये। तो इस तरीके से मैं मसाज भी कर रही हूँ, ये थोड़ी स्पीड में जा रहा है मसाज, आपको धीरे धीरे ही करना है। तो ये मसाज आप देख सकते हो इस तरीके से आपको कर लेनी है। वीडियो ज़्यादा लंबा नहीं बने इसीलिए मैंने थोड़ी सी स्पीड कर रखी है वीडियो की। तो आपको अच्छी तरीके से मसाज कर लेनी है तीन से चार मिनट के लिए। फिर आपको इसको सबसे पहले तो बैटर को मिक्स करेंगे और फिर आपको इसको चेहरे पे अप्लाई कर लेना है। तो मैं इसको ब्रश की हेल्प से अप्लाई करूँगी, आप चाहो तो हाथों से अप्लाई कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो मैंने ब्रश ले लिया, तो इस तरीके से अप्लाई कर लेंगे आप। इस तरीके से जैसे फेशियल पैक आप जैसे पार्लर में लगाते हो ना ब्राइडल के, उस तरीके से आपको लगा लेना है। तो ये देख सकते हो कितने अच्छे तरीके से आपका चेहरा ग्लो करेगा और बहुत ही ईजी तरीका होगा इसको बनाने का। कोई भी हार्ड तरीका नहीं है, कोई भी आपके रिएक्शन नहीं करेगा, क्योंकि इसमें मैंने ऐसी कुछ चीज़ें डाली नहीं है जो आपके रिएक्शन भी करे चेहरे पे। तो इसीलिए आप इसको ट्राई कर सकते हो। अगर आपकी स्किन सेंसिटिव है या नॉर्मल मेरी तरह है तब भी आप इसको यूज़ कर सकते हो।
बहुत ही अच्छी तरीके से ये ग्लो लाना स्टार्ट करेगा आपके चेहरे पर। और अगर आपने इसको सही तरीके से ट्राई कर लिया तो बहुत ही अच्छे रिजल्ट देखने को मिलेंगे आपको। और मैं आपको एक बार रिकमेंड करूँगी, एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, क्योंकि fair lovely ऐसी चीज़ है जो सभी दुकानों पे मिल जाती है। आप किराने की दुकान पे भी जाओगे ना, वहाँ पे भी आपको fair lovely मिल ही जाएगी, क्योंकि इंडिया की सबसे अच्छी क्रीम ही fair lovely है। अब सस्ते में और बहुत ही अच्छा ग्लो लाती है। ये तो मैंने नेक पे लगा लिया है, तो अब इसको दस मिनट के लिए रखेंगे और फिर पोंछ लेंगे और फिर पाँच मिनट के बाद आपको इसको धुल लेना है। तो मैंने चेहरे को धुल लिया, बहुत ही अच्छा ग्लो आया है। तो अगर आपको ये इस तरीके से चाहिए ग्लो तो आप एक बार ट्राई कर सकते हो इसको।